किसान साथियों, जहाँ पर हम फ़सलों की हार्वेस्टिंग करते हैं, फ़सल को कटाई के उपरांत उसकी गहाई कार्य करते हैं, थ्रेशिंग कार्य करते हैं, उस स्थान को आज हम देख रहे हैं। ये वह स्थान है जहाँ पर फ़सल को काटने के बाद सुखाया जाता है और थ्रेशिंग किया जाता है, गहाई की जाती है, सफ़ाई की जाती है। आप ये मशीन देख रहे हैं, ये मैनुअली सफ़ाई करने के लिए प्रयोग की जाती है और बिल्कुल पक्का फर्श है जहाँ पर फ़सलों को इकट्ठा करके सुखाया जाता है। सुखाने के बाद में आप यहाँ पर देख रहे हैं, ये उड़द की फ़सल है। आपको बारीक बारीक दाने काले काले से दिखाई दे रहे हैं, ये उड़द की फ़सल है। उड़द को यहाँ पर इकट्ठा किया गया है और यहाँ पर इसकी गहाई की जाएगी, सफ़ाई की जाएगी, थ्रेशिंग की जाएगी। थ्रेशिंग करने के लिए हमारे यहाँ पर देखो, जापानी टेक्नोलॉजी से बनी हुई ये एक बहुत ही बेहतरीन थ्रेशर है, थ्रेशर यूनिट है। कितनी छोटी है और मोटर से चलती है, बिजली की मोटर से इसको चलाया जाता है, ऑपरेट किया जाता है। इधर से इसमें जो फ़सल कटी हुई फ़सल है वो डाली जाती है और इसके बाद में यहाँ से ये पूरी फ़सल इसमें प्रोसेस होकर के और बाहर आती है। कैसी छोटी सी थ्रेशर है। इसके अलावा यहाँ पर बहुत सारे कृषि उपकरण हैं जो भी मैं आपको यहाँ से विज़िट कराऊँगा। इसके अलावा, इस थ्रेशर के अलावा यहाँ पर ये ग्रेडिंग यूनिट है जिसके अंदर हमारे किसी भी फ़सल को ग्रेडिंग करने के लिए प्रयोग किया जाता है। ये ग्रेडर थोड़ा पुराना हो गया है। इस ग्रेडर के द्वारा हम ग्रेडिंग करते हैं किसी भी फ़सल की। थ्रेशर यूनिट में आ चुके हैं। यहाँ पर हमारे पास में डिफरेंट टाइप्स ऑफ़ थ्रेशर हैं, रीपर हैं, हार्वेस्टर हैं। ये देख रहे हैं आप। ये सभी आप जो यंत्र देख रहे हैं, ये सभी कृषि उपकरण हैं। इनको हम फार्म इम्प्लीमेंट्स बोलते हैं। ये सभी फार्म इम्प्लीमेंट्स अलग अलग यूज़ के लिए बनाए हुए हैं। आप देख रहे हैं different types of farm implements.
ये बहुत पुराने भी हैं और इसमें कई नए टेक्नोलॉजी के भी हैं। ये आप जो यंत्र देख रहे हैं, ये लैंड लेवलर है, लेजर लैंड लेवलर बोलते हैं इसको। ये ज़मीन को बिल्कुल लेवल करने के काम में आता है। बहुत पुराना है, देश आज़ाद हुआ था उस टाइम का है लगभग। और ये कल्टीवेटर है, सीड ड्रिल है। इस सीड ड्रिल के अंदर फर्टिलाइज़र और सीड को सेपरेट बुआई किया जाता है। ये आप देख रहे हैं कल्टीवेटर है। ये जो छोटा ट्रैक्टर आता है उसका हेरो है। ये दूसरे प्रकार का चीजर हेरो है। ये आप देख रहे हैं डिस्क हेरो है, डिस्क प्लाऊ बोलते हैं। ये हमारे पास में रोटावेटर है। रोटावेटर के अलावा ये प्रो मेकर है। ये देखो फ्रो बनाने के लिए आजकल जो सब्जियों की खेती हम कर रहे हैं वो इस फ्रो मेकर से हम फ्रो बना करके करते हैं। ये भी सीड ड्रिल है जो कि सीड कम फर्टिलाइज़र ड्रिल है। उर्वरक और बीज को एक साथ बुआई करने के लिए प्रयोग की जाती है। इसके अलावा हमारे पास में बहुत सारे कृषि उपकरण हैं, वो अभी मैं आपको दिखाता हूँ।